चैप्टर 29 बेटा हम लोग पढ़ रहे हैं उसके अंदर हमने विबिन गरंतियां देखिए अब जो लास्ट गरंति हमारी बच रही है वह अधीव्रक रंति है एड्रेनल ग्लेंड या एक नंबर का कॉश्चन एक्जाम परपस से भी है नीट के परपस से भी कि जीवन के बु टोपर पाई जाएजी. कीड्रेक यह उपर यह तिप्री बचल यह फिद्री बचल के आ ti ओए candy ङौह है यह अब इतोर्वाम की और दो लों के डैंपर श्पे स्टप्चछ चरो फिचे रह और तो यह हम बचलित GUTI. सबाने होता है एक नंब यह इसका का गरंति चार या नि चो के समान यह थी। अधिव्रह ग्रंतिय यह को है है तोतीक है जोma से हम最 rare बढ़े थे शचे पर इस हम लोग पढ़ते हैं उत्पवत्ति को है और भरन समय चाहती है ठीड़ंत है ना तो अगर उत्पत्ति बोले तो एक्टो मीजोडर्मल इसकी उत्पत्ति होती है अब यह जो अधिवर्ग ब्रंती देख रहे हो आप यह भी दो शेत्रों में वटी होती है इस सरीके से बाहर वाला जो शेत्र होता है लब अगर मैं इसको उठाके देखू तो यह कुछ ऐ बनाता है एक इसको बनाए हम लोग अजितां के इसके दो शेत्री दिखते है बाहर वाला ty करेद लाता है वाल्कुट और अंदरवाला करेदा है मेढूला या मध्यांश कुर्ण भा अदिवर्च दैंड अधिवरक वल्कुट वल्कुट यानि बाहर मध्यांश ठीक है तो वल्कुट जो होता है वो ज्यादा इससा बनाता है यानि मध्यांश जो होता है वो छोटा होगा तो 80 से 90 परसेंट जो है वो किसका बना होता है वल्कुट का बना होता है मध्याश्किता बना होता है 10 to 20 परसंट बनाता है समझ में आ गया अब अधिवर्ध यानि वलकुट का जो उत्पत्ति होती है वलकुट की उत्पति होती है मीजोडर्म से ठीक है और मध्याश्क लिजो होता है उसका होता है और फिर भी मीजोडर्म से पति तो याद रखने का तरीका है कि वलकूट यह जो हो ती होती है तो उत्पत्ति जो बाहर को ने वलकुट बाहर है तो सब्सक्राइब लेकिन ऐसा होता नहीं है आरीबाक समझ में बुल्पट वहां किसे मीज़ोड़म से debating से क्या बन रहा है nasal M纠 के इतला हो रहा है ध्यांश पैली और ये तीसरी और ये वल्कुट वाला हिस्सा रहा है तो यह पहला है और मद्यान सेकंड इससा है तो उल्टा हो रहा है यह चीज ध्यान रखना समझ में आगे हैं तो यह याद रखने का तरीका है आपका अब यह जो वलकुट देख रहे हो उसको तीन हस्सों में डिवाइट किया गया है जोना ग्लमरुलसा जोना पैसिकुलेटा और जोना रेटिकुलेरिस यह नाम आपको याद करने पड़ेंगे क्योंकि आप यह जो स्लाइड जो पढ़ते हो है ना उस लाइड के अंदर ही आपके काम आते हैं तो जोना ग्लमरुलोसा आएगा सबसे पहले फिर इसके नीचे यानि सबसे उपर पहले क्या आता है इसकी जोना रेटिकुलेरिस आएगा जिसके बाद है लींग हार्मोन और फिर आता है मद्यांश तो मद्यांश के द्वारा क्या किया जाता है अपात कालिक हार्मोन कहा जाता है वो रिलीज होते हैं तो अगर मैं आपको इसकी स्ट्रॉक्टर डाइग्राम से शेयर करके बताओं तो देखो विटा डाइग्राम के अंदर आप लोगों को यह देखो कि स्क्रीन शेयर जो मैं कर रही हूं सामने यह आप डाइग्राम देख रहे हो ना यह तो इसके अंदर जो सबसे पहली लेयर आ रही है है न यह पहली लेयर जो है क्लियर आपको नहीं दिख रहा तो मैं शोटी कर रही हूं तो सबसे पहले जो यह आएगा संपुट एक बाहर आवरण पाया जाता है अदीवर्ण रंथी के वह क्या के लाएगा जो संपुट है वह के लाएगा ठीके उसके बाद जो लेयर आएगी कौन सी है सामने हमारे जोना ग्लैमुरूलोसा आएगी तो यह कोशिक हैं जो आपक लेगराइगा वेह जो लेट्म यह अधिक तो और पिर समपूट यहां इख रहे हुए और यह पूरा क्यों स Ragged सब्सके एक मद्ध्लोस हो ग्या रेटिकλल लेट़् लिए तो क्योंट करने है तो इसके बासे पूरा यह जो तीन आप हिसे लिए किसके है यह और फें मcommitteeant अपते यह और यहां पर आप को जो दिख रहे हैं यह तो है धमनी और यह जो नीले ती है तो यह जो नीले कलर कि दिख रहे हैं सबीता है क्या सबती है क्या सब्सक्राइज करो दुद कने में? लिए क्रीव करते हैं अब देखे हैं इस तरीवे का यहां वलकुत है यह एक है यह किसका बना रही है मद्याश का निर्वान कर गी है तो यह आपके important है अब हम लोग जो देखेंगे वो next इसकी structure और इसके द्वारा हार्मॉन जो होते हैं उनके कारियों को हम देखेंगे तो देखो यह हमारी है अधिवर्ग रंथी ठीक है दोनों किड्نीज के उपर आपको सामने अच्छे से नज़िए आ रहा होगा कि दो onu किड्नीज के उपर ये इस तरीके से पाई जाती है अब इसके जो है दो भागों इसको क्या किया जाता है विभाजित किया जाता है कौन-कौन से दो भाग होते ह भी है देखेंगे तो की सैना और कारी को हम लोग क्या करेंगे देखेंगे तो वजन कितना होता है इसका फास से साथ ग्राम की ग्रंती है जो एड्रेनली ग्रंती का लगवग 90 प्रतिशत भाग बनाती है जो कोर्टेक्स है या वलकुट है वो कितना प्रतिशत बनाती है लगवग 90 प्रतिशत बनाती है यह कई स्टोरेड हार्मोन उत्पत करती है जिने कोर्टिको स्टिरोइट कहा जाता है कोर्टेक्स के तीन शेत्र होते है कोर्टेक्स हमेशा वसा प्रकृति के हार्मोन कोर्टेक्स का मतलब है यहां पर वलकुद तो वलकुट जो है वो क्या करता है वसा प्रकरती की हार्मोन क्या करता है बनाता है जिने कोटिकोस्टिरोइट्स कहा जाता है पहला शेत्र होता है बाहिशेत्र जिसे मिन्रेलो कोटिकोइट्स का स्त्रावण होता है ठीके फिर मद्दी में आता है मद्दी शेत्र जो होता है उसके दोरा ग्लुको कॉल्टिकॉटिकॉइट अस्त्रावित होता है और तर्फिय शित्र होता है यह हार्मोन हो ता है इसलाई सै घौए में नेक्स्तर में हीनरी ओलते हैं भाहिशोemy भाहिशो ही कि सत्रूबयाइता है कि इसेधल कि यह वार्व भाहिशोप सब्सक्राइब कि आ sogar पैमuges Hope एता है। इसेधल कि ला ही जोना के लुबन्हें कि आने देटर सब्सक्राइब है। सब्सक्राइब करने हैं। झिच छेटर कोईट्स तो इसके अंतरगत कौन-कौन से हार्मोन आते हैं मिन्रेले कोईटिकोईट्स के अंदर दो आते हैं एक तो एल्डेस्टिरोन होता है और दूसरा होता है डी हाइड्रो एपी एन्डर कोशिकाओं उत्पन होता है मिन्डीय कोशिकाओं कियाकुआ है में इन्के दवाराा Originals किया जाता है auf इस्तिरोईड हार्मोन का एंग समव कंव उखनीज और मिनरल कि सांदेटा को नियेंद करता हैऊशBR JON यानि जो हमारी दूरुस्त पुण्डलित नलीका है और हेंले लूप है वहाँ पर मिनेरल का क्या होता है एब्जॉवेशन होता है तो जो हमारी नेफ्रोन होती है उससे तो रख्ये नलीकाओं के द्वारा रग्त में सोडियम के पुना अप्सोशण को क्या करता है व्रधि कर करकर मुट्र से किसमें डाला जाता है रख्त में डाला जाता हैं मुत्र में summat संतूलन बना रहता है इलेक्टरोलाइट हमारे यह होते हैं ना तो उनकी मात्रा को संतूलित करने का क्या करता है काम करता है एडेस्टरोन की अधिक्ता से या अधिक स्थरव से उच्छ रक्त चाप यानि हाई ब्लड प्रेशर की बिमारी हो जाती है और रक्त में वलकुट का फैसिकुलेटा भाग यानि मद्य वाला जो भाग है वो करता है ठीक है अड्रीनल कॉर्टेक्स के मद्य शेस्टर से स्थावित होने वाला हार्मोन यह रक्त शरकरा यानि रक्त में ग्लुकोस की सांध्रिता को नियद्रित करता है यह दो तरह के होते हैं कौन-कौ से कॉर्टिसॉल और हाइड्रोकॉर्टिसॉल और दूसरा है कॉर्टिकोस्टेरोन समझ में आ गया तो इसका काम पहले वाले काम था खनी यानि सोडियम और को कोटेशियम की मात्रा को नियंद्रित करना खनीज जोते हैं उन्हें मिनरल्स कहते हैं इसलिए उसका नाम क्या होता है इसका निर्मान होता है अब तेखो क्या है नियम करते के अलावा सभी तरह के भोच्य पदा कार्भोहाइडरेट प्रोटीन वसा अधिके उपाप्चय को प्रभावित कर थे लब इनके पाचंग में इनके निर्मान में ठीक है आं आ ऑ कोकौन्टमिंट की रिकली बत्त इनटी इनटनाव के प्रभाव कर्ता है शनल यह और वामानन मान करता है रिपता है कम करने में असलेव का प्रता है को Glycozon में परिवर्तित करता है तो Activation प्रोटीन एमिनो अम्म्लेस से cria को होने में मदद करता है यह कोशिकाओं के द्वारा ग्लूकोस के उपियों को भी कम करता है जिसके पाईज़काव की शरक्रा का इस जाकषा मीरस बदड़ जायेगे तो प्रेंद पियंवल कमप्लीट होगा, ने किया जाता है जिसकी वज़े से क्या होता है ग्लूकोस की मातरा क्या होती है संतुलित हो जाती है फिर आता है ग्लूके कोर्टेकोइट्स की अधिक मातरा में इस्तरावित होने की कारण कुशिंग नामक रोग होता है जो प्राय कोर्टेक्स में ट्यूमर का निर्मान करता है ट्यूमर मतलब रीजन महां पर चर्वी बढ़ जाती है उदर पर धारियां बन जाती है जो रियस पेत के उपर आपको वाला इसल्टोर्ट बढ़ चाप बढ़ जाता है कमर जाता है कमर दर दर दोत हैर पूरशों में क्या आती यह नपुशंकता और इस्प्रियों में मासिक धर्म क्या हो जाता है बंद हो जाता है फिर आता है गोनेडो कोर्टिकोइट्स हार्मोन जो की जोनार रेटिकुलेरिस के द्वारा क्या किया जाता है स्त्रावित किया जाता है यह सेक्स हार्मोन भी कहलाता है यहाँ एड्रिनलिन को कौन रिलीज कर रहा है प्यूज रंती रिलीज कर रही है वहां से यह हार्मोन आता है तब जाके गौनेडो ट्रॉपिक गौनेडो कोटिकोईड हार्मोन रिलीज होता है ठीक है सेक्स अंगों पर इसका बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है इसके अंतरगत एंड्रोजन एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रोण तीन लेंगिक हार्मोन का समावेश होता है यह कित्ते हार्मोन से बना होता है गौनेडो कोटिकोईड तीन हार्मोन से एंड्रोजन एस्ट्रोजन और प्रोजेस्त्रों से खीक है इन तीनों से मिलकर बना होता है कल मैंने पड़ाया है कि इसका प्रहाओ रशण वर डिम्भाषे यानि अंडाशे जो होता है उसके द्वारा इस्रावित हार्मोन पर भी होता हैं यह पुरुष मिस्तियों के प्रजन अंगों की कारी को क्या करता है प्रभावित करता है समझा गया इस आर्मोन के अतिस्त्रावन से अगर ज्यादा अस्त्रावित हो जाता है तो लेंगी परिपक्वता पहले आ जाती है इस्त्री में जो अगर इस्त्रियों में ज्यादा रिलीज होता है ठीके लिंग हार छोटे हैं लोगम तो सब्सके के अगorfा हार्मोन की वज़े से इस के अलप सक्रिया अधियों द्यान आज हो रहा है एडिसन रोग में कमजोर हो जाता है झरी में ताम चांबस-त्र जाता सोडियम काутьता है घंप स्ट्छाब यूप्ली धशसमीन होता है इस में अडिसों के तो थिसटे समन्धित है पटाइं का नियं तंट्न कोर्टिसोंमेर के नियमित मांत्राईं कर किया जा सकता है यानि धिक हर्मों छोघाता थे होलेगर क्वेय Row तो उसके द्वारा जो हार्मोन रिलीज के जाते हैं मिनरेलो कोटिकोईट्स ग्लुकोटिकोईट्स और लिंग हार्मोन है तो उनके काम हम लोगों ने देखे अब हम लोग देखेंगे जो अंदर वाला भाग होता है अंतरिख भाग मैडूलीज का ने मद्याश के लाता है यह हमारा अनुकंपी तंतरि न्ता हूं कुझार हमारे नियंट्रण में नहीं होता है ना अनुकंपया और पराणुकंपय तंत्रणर उसको यह बहुत प्रभावित करता है ध्यान रखना चीक्ये इसमें कौन-कौन से हार्मोन होते हैं एड्रेनलीन और नौर एड्रेनलीन हार्मोन जो है वो स्त्रावित किये जाते हैं मध्यांश के द्वारा ठीक है तो इसमें एड्रेनलीन का दूसरा नाम और है जिसे कहा जाता है केटेकोले माइस ठीक है और नौर एड्रेनलीन जो है ठीक है इस यह कि दो हार्मों के नाम आवी रख रखें ठीके फिर आता है नउर एपिनेफरीन ऑर सुन प्रभावित हो यह बहुत कम cat . होता है नौर एपिनेफरिन यानि नौर एड्रेनलीन हार्मोन जो है वो एड्रेनलीन हार्मोन की अपेक्षा में कम इस्तरावित होता है इस हार्मोन का प्रभाव सिंपेटेटिक से स्थ्रवन कम होना पाचेफ ज्थ्रावित होते हैं, फैदय की गति तीब्रों होती है, स्वास Statement, ये सब झख सिकूर। यह सब होता है किसे उत्विपन के प्रतितिक्रिया के लिए शरीर को पड़ते हैं तैयार करते हैं तो यहां परैड्र ðी कारिय बताए गए हैं क्या करता है एड्रेनलीं हार्मोन की रख ऱहीं को driving क、、 विस्तारित करता है कि से जुडी होती है हमारी हड्डियों से जुड़ी होती, उनमें धम्निया जो जुड़ी होती, उनमें धम्निया जो पाई जाती है, उनको फेला देता है जिससे ठकान क्या हो हमें कम हो, स्वास नलीकाओं को विस्तारित को स्वास दर को बढ़ाता है, पाचन संस्थान को चिकनी पेशियों के संकुचन को रोप कर शितिलता उतपन्र करता है फिर है उपापचे दर को बढ़ाता है और यह वंप पेशियों में इसी жить glycogen को कि में बदलता है glucose में बदल कर रक्त में शरकरा का स्थर बढ़ाना तस्य nou लेक्टिक एसिट के स्तर को क्या करता है बढ़ाता है नौर एड्रेनलीन या एपिनेफरीन के कारिये हैं फिर उसके बाद है इतना बहुत है इतना आपके है भी नहीं ठीक है तो यह इतना जो अगर हम लोग देखते हैं तो यह हमारी अधिवर ग्रंती जो है उसके द्वारा होने वाले हार्मोन के विबिन कारिया है कुछ एक रोग देखें रोग के लिए मैं आपके अलग से क्या कर दूंगी वीडियो बना दूंगी